हेलो दोस्तों, आज की इस video में हम lower की लेंथ कैसे कम करते हैं और उसकी fitting कैसे करते हैं उसके बारे में सीखेंगे। आप सभी दोस्तों का मेरे चैनल न्यू Fashion Hut में स्वागत है। सबसे पहले हमने lower को उल्टा लेना है। उसके बाद हम अंदर वाली साइड पे इसकी fitting करेंगे। बाहर वाली साइड पे डिज़ाइनिंग है, हम वो डिज़ाइनिंग ख़राब नहीं करेंगे, इसलिए हमने अंदर वाली साइड को अच्छे तरीके से बैठा लेना है। इसके बाद हम lower की लंबाई नापेंगे। मैंने lower की लंबाई अट्ठतीस इंच रखनी है, इसलिए हम अट्ठतीस इंच पर मार्क लगा लेंगे। आप जितनी अपनी लेंथ रखना चाहें उतनी रख सकते हैं। मार्क लगाने के बाद हमने फट्टी की सहायता से एक सीधा मार्क लगा लेना है। उसके बाद हम नीचे फोल्डिंग के लिए एक इंच का मार्जिन रखेंगे। एक इंच पे आपने मार्क लगा देना है और नीचे वाला फालतू जो भी आपके पास कपड़ा बचेगा उसकी कटाई कर देनी है। इसके बाद हम इसका पौंचा या जिसे मोरी भी बोलते हैं उसको नापेंगे। मैंने सात इंच मोरी तैयार रखनी है, सात इंच का हम मार्क लगाएंगे। इस तरीके से आपने सात इंच पे मार्क लगा लेना है। उसके बाद जेकर आप चोली की लेंथ कम करना चाहते हैं तो वो भी आप नाप कर कम कर सकते हैं। मैंने लेंथ कम नहीं करनी, उतनी ही रखनी है। इसके बाद हम इसकी राउंड शेप देंगे। उसके लिए आपको एक फट्टी की ज़रूरत पड़ेगी राउंड शेप वाली। सबसे पहले हम नीचे थोड़ा सा स्ट्रेट मार्क लगा लेंगे, सीधा आपने ऐसे मार्क लगा लेना है। उसके बाद राउंड शेप वाली फट्टी की सहायता से आपने इसकी राउंड शेप दे देनी है। इसके मार्किंग के ऊपर हमारी सिलाई आएगी। इसी वे के साथ हमने दूसरे हिस्से पे भी मार्किंग कर लेंगे। सबसे पहले लंबाई नापकर लेंथ का मार्क लगाएंगे अट्ठतीस इंच पे।
इस तरीके के साथ आपने अठत्तीस इंच पे मार्क लगा लेना है। फट्टी की सहायता से इस मार्क को सीधा कर लेना है। नीचे फोल्डिंग के लिए एक इंच का मार्जिन छोड़ेंगे। फालतू कपड़े की कटाई कर देंगे। इसके बाद मोरी का मार्क लगाएंगे। अंदर वाली साइड को अच्छे तरीके से बैठा लेना है और बाहर वाली साइड से नाप कर हमने सात इंच पे मोरी का मार्क लगाना है। नीचे हम थोड़ा सा एक सीधा मार्क लगाएंगे, फिर राउंड शेप वाली फट्टी की सहायता से हमने इसकी गुलाई दे देनी है। दोस्तों, वीडियो आपको बढ़िया लगी लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मैं सौ के प्लस वीडियो बना चुका हूँ, आप मेरे चैनल पे जाकर सारी वीडियो का लाभ ले सकते हैं। मार्किंग के बाद हम इसकी सिलाई स्टार्ट करेंगे। मार्किंग के ऊपर ही हमने इसकी सिलाई लगानी है और इसके बाद हम जो मार्जिन छोड़ना है वो हम छोड़ेंगे। धीरे धीरे कर कर आपने ये मार्किंग के ऊपर सिलाई लगा देनी है। किसी भी कपड़े को आपको खींचने की ज़रूरत नहीं है। चोली पे आकर जेकर आप चोली की लेंथ कम करना चाहते हो तो उस, उसी वे के साथ आपने मार्किंग कर लेनी है। दूसरी साइड पे भी हम मार्किंग के ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे और नीचे वाला कपड़ा जो बराबर आना चाहिए, किसी साइड पे वाध और कम नहीं होना चाहिए। सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। आप चोली के ऊपर डबल सिलाई लगाना चाहते हैं तो डबल भी लगा सकते हैं। इसके बाद हम पैर पैर का मार्जिन छोड़कर इसकी कटाई कर देंगे। आप जितना भी मार्जिन अंदर छोड़ना चाहते हैं उतना छोड़कर इसकी कटाई कर देनी है। इसी वे के साथ हमने दूसरे हिस्से पे भी कटाई कर देंगे। अब किसी भी पजामे की या लोअर की पैंट की लेंथ और फिटिंग इसी वे के साथ कर सकते हैं। इसके बाद हम नीचे इसको फोल्ड करेंगे। जितना हमने मार्किंग लगाया था उसी स्थान पे हमने इसको फोल्ड कर लेना है और फोल्ड कर कर इसकी सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे।
जितना हमने अट्ठतीस इंच पे मार्क लगाया था, उतना ही फोल्ड करना है। लोअर की जो नीचे सिलाई होती है, वो बारीक होती है, ज़्यादा जो फट्टी होती है, वो चौड़ाई में नहीं होती। इसलिए मैंने एक इंच का जो मार्जिन नीचे छोड़ा था। इसी वे के साथ आपने सारे पहुंचे पे सिलाई लगा लेनी है। दोस्तों, वीडियो आपको बढ़िया लगी, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मोर अपडेट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सौ के प्लस मैंने वीडियो बना ली है, आप मेरे चैनल पे जाकर सारी वीडियो का लाभ ले सकते हैं। इसी वे के साथ आपने दूसरे पहुंचे पे भी सिलाई लगा लेनी है। सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब इसकी फिनिशिंग देखो कितनी बढ़िया आई है। इसी वे के साथ आप अपनी लोअर पजामा और पैंट की लेंथ और फिटिंग कर सकते हैं। Thank you for watching my video.